अमेजोन जंगल में जीव जनतों की हजारों प्रजातिया मौजूद है जिनका संपून विशलेशन कर पाना सायद शंभव नहीं है लेकिन हमारा साइंस अमेजोन के रहसे में जीवों की खोज करने में लगातार कोशिश कर रहे है वैसे तो Amazon जंगल के जीवों का सही अनुमान लगाना काफी मुस्किल है लेकिन आज के इस वीडियो में हम Amazon जंगल के कुछ खास और अनुखे जीवों को एक्स्प्लोर करने वाले हैं जिनके बारे में आप सायद नहीं जानते जिनमें से कुछ जीव तो ऐसे भी है जो प्राय विलुप्त जीवों के श्रेनी में भी आ गया है आसा करते हैं इस वीडियो से आपको जरूर कुछ नया जानने या शीखने को मिलेगा तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं ग्रिण बैसलिस आम तोर पर छिपकलिओं की एक प्रजात Васरी हैं जो दक्चिन मेक्सिकों और ऊतरी कॉलंबिया के आदर गर्म वर्सावनों में पाई जाती है जहांगे यह मूल निवासी भी है यह चिपकलिओं की बहत खास और अनोखा प्रजाती माना जाता है जो देखने में काफी अट्रेक्टिव और सुन्दर होते हैं जिसका मुख्य कारण है इसके सरीर का अद्बुत चमकिला हरा रंग जो बेहधी मनमोहक होते हैं वह अगर हम इसकी खाने की बात करें तो ये चिपकली छोटे कीट पतंगों को खा कर अपना जीवन जीते हैं साथ ही ये चिपकली छुपने की कला में भी माहिर होते हैं इस चिपकली का रंग हरा होने के कारण जब ये पोधों की डालियों में बैठे रहते हैं तो ये दिखाई नहीं देते यह छिपकली साइज में तीन फिर तक बरे हो सकते हैं दक्षिन एमेरिकी टैपीर इसे एमेजॉनियन टैपीर भी कहा जाता है जिसकी सारी रिक बनावट सबसे अलग और वीचितर होते हैं जो लोगों को हैरानी में भी डाल देते हैं क्योंकि ये देखने में कुछ हद तक पिक जैसा ही होता है लेकिन इसकी नाग काफी लंबी होती है जो इस टैपीर की सबसे हैरान कर देने वाली बात है इसकी नाग लगवग 8-10 इंच लंबी होने के खारण ये हाथी के सूड जैसा भी दिखाई देते हैं जिसकी मदद से अपने लिए सुद्ध आहर की खोज करता है अगर कुल मिला कर इस टैपीर की बात करी तो ये कही ना कही दो जानवरों का कॉम्बिनेशन मालूम परता है जिसकी लंबाई तकरीवन 5-6 फिर तक पाई जाती है और वजन लगबग 140-250 किलो गराम तक हो सकता है गोल्डेन लायन टैमरीन बंदर की ये सबसे खुबसूरत प्रजाती अमेजोन जंगल की बरसावनों के मूल निवासी है लेकिन दुख की बात यह है कि ये प्रजाती बेहती संकट गरस्त जीवों की श्रेनी में आ गए है अपने बेहत अट्रेक्टिव दिखने वाली नारंगी चमकिले रंगों और अत्यधिक लंबे बालों के कारण ये बंदर काफी ज़्यादा खूबसूरत दिखाई देते हैं अपने अत्यधिक छोटे साइस के कारण ये अक्सर सिकारी जीवों के द्वारा मारे जाते हैं और इसकी सारी रिक रंग इतना लुभावना और अट्रेक्टिव है जो ये चाकर भी खुद को छूपा नहीं सकता ये बंदर अपना जीवन फल फूल, अमरित और फक्षियों के अंडे खकर जीते हैं इस बंदर की लंबाई मात्र आट से 10 इंच और वजन 620 गराभी होता है जाइंट एंट इटर जो सिर्फ दक्षिन और मद्दे अमेरिका में ही पाए जाते हैं जिसे देखकर लगता ही नहीं कि ये हमारे धर्ती पर पाए जाने वाली जीव है क्योंकि इसकी सारे रिग बनावाट बेहदी अलग और विचित्र है अपनी लंबी थोतन और सरीर के अत्यधिक लंबे बालों के कारण ये बराही अदबुत दिखाई देते हैं एंटिटर देखने में जितना भयानक है उतना ही ये खतरनाग भी होते हैं क्योंकि इसके पंजो की नाकून अत्यधिक तेजधार वाले होते हैं जो सामने वाले को आसानी से गंभी रूप से घायल कर सकता है इसे चीटी और दीमकों का जानी दुस्मन माना जाता है क्योंकि ये चीटी और दीमक खाकर ही अपना जीवन जीते हैं जिस वज़े से इसे जाइंट एंटीटर नाम दिया गया है जिसकी लंबाई 6-7 फिट और वज़न 49-41 किरोगराम तक पाया जाता है आर्माडिलो आर्माडिलो साउथ अमेरिका का सबसे विचित्र प्रानी है जिसकी विश्यस्ता है जानकर आप हैरान हो जाएंगी आर्माडिलो की सबसे वरी विश्यस्ता इसकी चमरी है क्योंकि इसकी चमरी इतनी मजबूत है जिसे तलवार से भी काटा नहीं जा सकता या कहे कि ये जीव फुल बुलेट प्रूफ होता है ये जीव सिकारी उसे बचने के लिए खास तरह की निंजा टेक्निक का इस्तिमाल करती है जब भी इसे आसपास खत्रा महसूस होता है तो ये अपने आपको गेंद की तरह बना कर अपना एक सुंदर सा कवज बना लेता ह जिससे शिकारी जीव से शिकार नहीं बना पाते आर्मा डिलो की पंजे इतने तेज होते हैं जो ये आसानी से अधिक से अधिक कठोर मिटी भी खुदने में सक्षम होते हैं ये साइज में छोटे जरूर होते हैं लेकिन चलने में काफी तेज भी होते हैं इस पैक्टिकल वियर अगर हमारे भासा में कहा जाए तो इसे चस्मेदार भालू भी कहा जाता है जो दक्षिन अमेरिका का मोल निवासी भालू पर जाती है वैसे तो इस भालू का सरीर पून रूप से काला होता है लेकिन इसके आखों के चारो और पीली धारिया बनी होती है जिसके कारण दूर से देखने पर इस चस्मे जैसा प्रतीत होता है जिस बज़े से चस्मेदार भालू नाम दिया गया है भालू की यह प्रजाती पून रूप से मांसाहार होते हैं लेकिन यह भोजन में 5% ही मांस करते हैं इस वह लुकी मुखे आहार पके हुए फल बासके नए पौधे तथा बण्य पौधों की साखाए होते हैं जिस पर यह भालू फीड करते हैं इस वह लुकी सुंगने की समता अत्यधिक होती है इसलिए यह कई सो मिटर की दूर से ही अपने आहार की सक्षाटिक दक्चिन अमेरिका मध्य अमेरिका और मेक्सिको में पाए जाने वाली यह बिल्ली प्रजाती आत्यदी खतरनाग भी होते हैं जो अपने इलाके की शुरक्षा के लिए जान पर भी खेल जाते हैं सन 1922 से 1996 तक इसे प्राय बिलुक्तु घोशित कर दिया गया था क्योंकि इन बरसों में इस बिल्ली के अनोखी खाल के लिए अंदाधुन इसका शिकार किया गया था सन 2000 से 2006 तक यह दावा किया गया कि अब यह प्रजाती संकट मुटत है और बरतवन समय में यह प्रजाती अपना आस्कित्वा फिर से बनाने में सफल भी हुआ है दोस्तो हमारे आज के इस वीडियो में बस इतना ही अगर इस वीडियो के परती ही आपके मन में कोई सवाल या फिर आपकी कोई राय है तो हमें नीचे कमेंट बोक्स में लिककर जरूर बताए दोस्तो अगर यह वीडियो आपको इंट्रेस्टिंग लगा है तो इस वीडियो को अपने प्यारे हातों से एक लाइक करना न भूले दोस्तो अगर इसी तरह के इंट्रेस्टिंग वीडियो आप और भी देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिगा दोस्तो हम मिलते हैं फिर किसी नए इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद